नमस्कार दोस्तों। <clears throat> nta net के रिगार्डिंग यूनिट 10 हम देख रहे थे और इसके अंदर हम technology देख रहे थे, तो इसको हम लास्ट टॉपिक करते हैं science and technology करके। आ, लास्ट वीडियो में जितना भी फैक्चुअल पार्ट था आपका, जो आपको पढ़ना आवश्यक था, वो सब कुछ मैंने लगभग आपको पढ़ा दिया था। पीडीएफ नहीं दिया होगा तो वो पीडीएफ भी मैं आपको दे दूंगा इंग्लिश के अंदर, तो इसमें ज़्यादा कोई टफ या टिपिकल इंग्लिश नहीं है, अगर आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। थोड़ा सा इसको फिनिश करते हैं। अब science and technology questions कैसे आएंगे और उसको किस तरीके से हैंडल करना है। हमेशा ध्यान रखिएगा, science and technology एक दोधारी तलवार है। It means what? <clears throat> Science and technology जहां एक और आपके लिए बहुत अच्छी है, वहीं दूसरी ओर उसके कुछ ना कुछ नेगेटिव इंपैक्ट भी है। बेसिकली देखा जाए तो science and technology आपके अलग अलग सेक्टर में, अलग अलग आपके जीवन में ये अलग अलग अपनी भूमिका निभाती है। जैसे कि अगर आप देखेंगे सामाजिक स्तर के ऊपर, तो ये समाज को आगे लाने की कोशिश करती है, समाज को मॉडर्न बनाने की कोशिश करती है, समाज को आधुनिक बनाती है, समाज को एक ऐसा लक्ष्य देती है, एक ऐसा ढांचा बना के देती है जिसके द्वारा समाज बहुत स्मूथ तरीके से आगे बढ़ने की कोशिश करता है। आर्थिक स्तर पर अगर आप देखें, फाइनेंशियल स्टेज पर अगर आप देखें, इकोनॉमिकल कंडीशंस पे अगर आप देखें, तो जो भी कंट्री आज की तारीख में अगर आप देख रहे हैं टेक्नो फ्रेंडली है या technology के अंदर आगे है, वो कंट्री बहुत आगे है। फॉर example चाइना, ठीक है। तो सोशल, इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल अगर आप देखें, सेम थिंग। जो कंट्री आज technology के हिसाब से बहुत सक्षम है वो ताकतवर भी बहुत होगी। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो science and technology एक दोधारी तलवार है, जो पॉजिटिव मैनर के अंदर अगर देखा जाए तो वो हर एक स्ट्रीम को, हर एक फील्ड को आगे उठाते हुए चलती है, साथ लेकर चलने की कोशिश करती है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं तो science and technology एक ऐसा सेक्टर है जिसके अंदर जितने ज़्यादा फायदे हैं उतने ही ज़्यादा नुकसान भी देखे जाते हैं। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि science and technology के हमेशा फायदे ही देखे जाएं या हमेशा नुकसान ही देखे जाएं। ध्यान रखिएगा, अगर क्वेश्चन आता है कि क्या science and technology के नुकसान बहुत ज़्यादा हैं तो कह देना नहीं। कहा जाए कि science and technology का फायदा बहुत ज़्यादा है तो कह देना नहीं। Science and technology का फायदा और नुकसान उसके उपयोग के ऊपर निर्भर करता है, इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा। जैसा जिस science का, जैसा जिस technology का यूज होगा वैसा ही उसका परिणाम होगा। इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि हम उस विज्ञान को इस तरीके से डेवलप करें कि वो हमेशा आपके काम में आए। कहेंगे सर ये कैसे पॉसिबल है? तो ये पॉसिबल नहीं है, ये सभी जानते हैं। एल्बर्ट आइंस्टीन कहते हैं, जब आपका सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ जिसमें आपने परमाणु हमला किया, तो एल्बर्ट आइंस्टीन कहते हैं कि मुझे लगता है कि मैंने मेरे जीवन की सबसे बड़ी गलती कर दी।
मैंने मेरे जीवन की सबसे बड़ी गलती कर दी इस परमाणु बम का निर्माण करके। अगर मैं ये technology आज यूएसए को नहीं देता तो शायद जापान के अंदर इतनी बड़ी त्रासदी नहीं होती। तो क्या परमाणु का इस्तेमाल केवल बम बनाने के लिए किया गया था? नहीं, परमाणु संयंत्र से ऊर्जा, एनर्जी का प्रोडक्शन किया जाता है, बिजली का प्रोडक्शन किया जाता है, गरीबों के फायदा होता है, बिजली पहुंचती है, ऊर्जा का प्रोडक्शन होता है, एनर्जी प्रोडक्शन होता है। <clears throat> इससे नुकसान नहीं है। लेकिन देखिए बात वही है, मैंने पिछली बार भी कहा था, चाकू का अपना दिमाग नहीं होता, बॉम्ब का अपना दिमाग नहीं होता, दिमाग होता है चलाने वाले का। चलाने वाला कैसा है, उपयोगकर्ता कैसा है, ये सब कुछ उसके ऊपर निर्भर करेगा कि आखिर ये होगा कैसे, आखिर ये चलेगा कैसे, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो भैया technology और science and technology इंडिया के कंटेक्स्ट में अगर हम देखें तो भैया technology का फायदा हुआ है क्या? तो आप कहेंगे सर बिल्कुल हुआ है। जैसे जैसे किसी कंट्री के अंदर technology आगे बढ़ती है, सूचना प्रौद्योगिकी आगे बढ़ती है, इंफॉर्मेशन technology आगे बढ़ती है, उसका नुकसान नहीं फायदा ही होता है। ट्रांसपेरेंसी आती है, पारदर्शिता आती है, कार्य करने करने का जो समय होता है वो कम हो जाता है। इसके साथ साथ आप इसको इस तरीके से भी देख सकते हैं कि आप एक ही जगह पर बैठकर पूरे देश को, देश पर निगरानी रख सकते हैं। अगर आप देखेंगे, हमने डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर का एक योजना किया था कि पैसा डायरेक्ट आपके अकाउंट में चला जाएगा। इससे फायदा क्या हुआ, जो बिचौलिया थे, जो ऐसे लोग थे जो गरीब तक पैसा नहीं पहुंचने देते थे, उसको लाभ नहीं होने देते थे, वो सब कुछ खत्म हो गया। डीबीटी बेसिक कंसेप्ट क्या था, मान लीजिए आपको आज राशन का कोई गेहूं मिलता है, राशन का केरोसिन मिलता है, तो होता क्या था, राशन का केरोसिन आता था दो रुपए लीटर या तीन रुपए लीटर, राशन का गेहूं आता था दो रुपए किलो या तीन रुपए किलो। बाजार में राशन के जो गेहूं हैं वो बिकते थे क्योंकि बाजार भाव था अट्ठाईस रुपए किलो, पच्चीस रुपए किलो। तो एक व्यक्ति क्या करता था, राशन के सारा गेहूं उठाता था, बाजार में बेच कर आ जाता था और गरीबों को कहता था गेहूं नहीं आए। इसका मतलब कहीं ना कहीं गरीब को तो नुकसान हो रहा था। यही चीज केरोसिन के साथ थी, दो रुपए लीटर का केरोसिन मार्केट में पैंतीस चालीस रुपए लीटर में बिक जाता था। तो जो बिचौलिए दलाल थे उनको तो बड़ा फायदा हो गया। सरकार ने क्या किया, सरकार ने कहा भैया दो रुपए में कुछ भी नहीं मिलेगा, बाजार भाव कितना है साहब, पैंतीस रुपए लीटर, पैंतीस रुपए किलो, तो ठीक है पैंतीस रुपए ही लीजिए इनसे, गरीब से भी पैंतीस रुपए लीजिए। साहब इससे फायदा क्या होगा, फायदा इससे ये होगा जो गरीब है उसके अकाउंट में तैंतीस रुपए वापस आ जाएंगे, उसको दो रुपए का ही पड़ेगा। हमें क्या फायदा हुआ? <coughs> आपको फायदा ये हुआ कि अब आप उसकी कालाबाजारी नहीं कर सकते क्योंकि आपको भी उतना ही रेट में पड़ता है जितना बाजार में आता है, तो अब आपको फायदा खत्म हो गया। ठीक है, science and technology का भारत में ये फायदा है। दूसरा हमने देखा अकाउंट्स सबके ओपन हुए, ऑनलाइन अकाउंट्स, बैंकिंग अकाउंट सबके ओपन हुए, जिसके कारण ये सारा पैसा इसमें अकाउंट में आने लगा। आधार कार्ड आपने ऑनलाइन किए, इससे फायदा क्या हुआ कि हम अब हर एक व्यक्ति के ऊपर निगरानी रख सकते हैं। ठीक है, तो भारत के अंदर सूचना और प्रौद्योगिकी, इन स्पेशली लॉकडाउन के अंदर हमने देखा कि इसका बहुत ज्यादा महत्व आगे बढ़ गया। जब व्यक्ति बिना बाहर निकले ही पैसा इधर से उधर ट्रांसफर कर रहा था, इंफॉर्मेशन घर बैठे ही इधर उधर शेयर कर रहा था, ऑफिसेज घर से चल रहे थे।
हम्म? एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल क्लासेस ऑनलाइन चल रही है अभी भी। इसका मतलब टेक्नोलॉजी का फायदा तो है, लेकिन दूसरे मैनर में अगर अब हम देखें, दूसरे तरीके से, दूसरे कंटेक्स्ट में अगर अब हम देखें, ऑनलाइन फ्रॉड इतना ज़्यादा हो गया कि लोगों को नुकसान बहुत ज़्यादा होने लग गया। जो लोग ऑनलाइन का समझ नहीं रखते उनको नुकसान हो गया उस चीज़ का। ऑनलाइन का सबसे बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट होता है, हमेशा ध्यान रखिएगा, हो सकता है आज तो आपको बड़ा मजाक लगे लेकिन इन फ्यूचर देखिएगा आप, इसके ऊपर रिसर्च होगी और आपको समझ में आ जाएगा। ऑनलाइन का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि व्यक्ति का जो दिमागी स्तर है वो गिर जाता है, वो डिप्रेशन में चला जाता है, एंजाइटी में चला जाता है, थोड़ा सा असामाजिक हो जाता है, सोसाइटी में बैठने से घबराता है। भले ही मेरे फेसबुक पर आज 6000 दोस्त हो, लेकिन मुझे पड़ोस के अंदर रहने वाली आंटी तक नहीं जानती कि मैं कौन हूँ। इसका मतलब क्या हुआ, आपका सामाजिक ढांचा खत्म हो गया, जिसको हम कहते हैं कि इंसान एक समाज का हिस्सा है, एक सोशल एनिमल है, वो चीज़ अब खत्म हो गई। अब ह्यूमन सिर्फ एक ऑनलाइन एनिमल है। इसका मतलब क्या हुआ, समाज के अंदर अब दरारें आना शुरू हो जाएगी, रिश्ते खत्म होना शुरू हो जाएंगे, परिणाम स्वरूप व्यक्ति तनाव, डिप्रेशन, एंजाइटी इसके अंदर जाना शुरू हो जाएगा। इसका ही इसका ही असर पड़ेगा आपके आने वाली संततियों पर, आने वाले बच्चों के ऊपर, और ये सिस्टम हमेशा तक चलता रहेगा। ये इसका सबसे बड़ा नुकसान है। ऑनलाइन फ्रॉड हो गया, मेडिकल प्रॉब्लम्स हो गई आपके सामने, ये सारे के सारे नुकसान भी इसी के हैं। इसका मतलब अगर मैं तराजू में तोलता हूं तो दोनों बराबर पाए जाएंगे, जितना फायदा उतना नुकसान। तो क्या किया जाए, करना कुछ नहीं है। Science and technology में फिर कह रहा हूं न्यूट्रल है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी इस्तेमाल करने वाले के ऊपर निर्भर करती है कि वो उसका इस्तेमाल कैसे करता है। उपयोगकर्ता जो यूज करने वाला है वो उसका इस्तेमाल कैसे करता है, उससे समझ में आता है कि बेसिकली science and technology क्या है। भारत के अंदर अलग अलग मुहिम चल रही है science and technology को स्प्रेड करने की, प्रचार प्रसारित करने की। स्कूल्स के अंदर हम ये एजुकेशन अलग से प्लान ला रहे हैं, हर स्कूल को ऑनलाइन कर रहे हैं, ऑनलाइन एजुकेशन को प्रमोट कर रहे हैं, सरकारी टीचर्स को कंप्यूटर पर काम करना सिखा रहे हैं। इसका फायदा क्या होगा? आज तो भले ही इसका फायदा नहीं होगा, लेकिन कोरोना ने समझा दिया कि फायदा क्या होने वाला है। दूर बैठा टीचर भी आपके बच्चों से जुड़ सकता है, दूर बैठा व्यक्ति भी अपने ऑफिस में सब कुछ कर सकता है, दूर बैठा व्यक्ति भी बैंक के अंदर जानकारी प्राप्त कर सकता है। तो science and technology के फायदे भी हैं, नुकसान भी हैं। नेक्स्ट, क्या एक डेवलपिंग कंट्री, एक विकासशील देश को टेक्नोलॉजी से फायदा हो सकता है? बिल्कुल, विकासशील देश को केवल टेक्नोलॉजी से ही फायदा हो सकता है। लेकिन टेक्नोलॉजी के अंदर जो मेन चेंजेस करने वाली चीज है वो ये है कि टेक्नोलॉजी या तकनीक को आपकी पारंपरिक तकनीकों के आधार पर ही बनाया जाए, क्योंकि आपकी जो ट्रेडिशनल टेक्निक्स थी वो वैसी टेक्निक्स थी जो कि आपकी प्रकृति, आपका एनवायरमेंट, आपकी साइकोलॉजी के ऊपर बेस्ड हुआ करती थी। हो सकता है वो थोड़ी सी बैकवर्ड हो, थोड़ी सी पिछड़ी हुई हो, तो हमें तकनीक का इस्तेमाल वहीं करना है। रेफ्रिजरेटर आज आए होंगे, लेकिन आज आज भी हमारे राजस्थान में अगर आप देखेंगे इनफैक्ट अगर आप बिहार में और इस तरफ भी देखेंगे तो आज भी मिट्टी के रेफ्रिजरेटर चलते हैं, मिट्टी के फ्रिज चलते हैं, जिसके अंदर पंद्रह पंद्रह दिन तक सब्जियां वगैरह खराब नहीं होती है। और science भी इस बात को मानता है कि वो फ्रिज के अंदर जो रखी हुई सब्जियां हैं वो आपके शरीर के लिए लाभदायक है, नुकसानदायक नहीं है, क्योंकि वो प्रकृति के द्वारा सब्जियों को ठंडा करती है। इसका मतलब क्या हुआ, जो पारंपरिक technology आपकी है, जो ट्रेडिशनल technology आपकी है, हमेशा हमको उसे स्प्रेड करना होगा, उसे आगे बढ़ाने की कोशिश करनी होगी। अगर हमने पारंपरिक technology को आगे नहीं बढ़ाया तो उसका हमारे स्वास्थ्य पर नुकसान भी हो सकता है। जरूरी नहीं है हर पारंपरिक technology अच्छी हो, सक्षम हो, लायक हो, लेकिन जो जो technology अच्छी है उसको मैं मॉडर्न करते हुए आगे बढ़ूं तो मेरे लिए फायदा होगा। तो ये इसका निष्कर्ष भी आप मान सकते हैं। ठीक है, कल की क्लास में हम कोशिश करेंगे तीन चार टॉपिक एक साथ खत्म कर दें, ताकि आपका <clears throat> मेरा टारगेट तो बुधवार तक इस applied philosophy की यूनिट को पूरा खत्म करने का है, और सैटरडे तक, संडे तक, हाँ संडे तक मैं कोशिश करूंगा आपका, अ, इंडियन कंटेम्प्रेरी philosophy को ख़त्म कर दूं, क्योंकि उसके बाद नेक्स्ट वीक जो है मैं बिहार रहूँगा, तो उस वक्त अगर हुआ मुझे समय मिला तो बिल्कुल मैं क्लासेस वहीं से ऑनलाइन कंडक्ट करूंगा। तो अगले सात दिन, मतलब अगले हफ्ते के सात दिन रक्षाबंधन के बाद मैं बिहार रहूंगा, तो आते हैं बिहार में। चलिए बाय।